नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। साथियों, आज इस सेशन की हम चर्चा करने वाले हैं, ये एक बिल्कुल नया सेशन हम शुरू करने जा रहे हैं। इससे पहले हम मंथली करंट पढ़ रहे थे, लेकिन अब उस मंथली करंट को हम तीन भागों में पढ़ेंगे। जैसे आज जो हम करंट पढ़ेंगे वो आपके 1 जुलाई से लेकर 10 जुलाई तक जो जो हमारे राजस्थान के संदर्भ में करंट की बातें हुई हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। और ये सारे के सारे जो करंट के क्वेश्चन होंगे ये सारे के सारे अखबार से लिए गए क्वेश्चन होंगे, क्योंकि आप देखते हैं कि विगत एग्जामों के अंदर जो currentgk के क्वेश्चन आ रहे हैं उनके पूछने का तरीका भी अलग है, मतलब कई बार थ्योरेटिकल पूछ लेता है, वो सारी बातें। तो आइए शुरू करते हैं। 1 जुलाई से लेकर 10 जुलाई तक हमारे राजस्थान के संदर्भ में करंट से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन से क्वेश्चन बने, और उसके अलावा प्रत्येक सेशन के अंदर एक कोई अभियान या कोई पोर्टल या फिर कोई योजना से जुड़ी हुई हम चर्चा करेंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले बात है आपके सामने स्टार्टअप रैंकिंग जो अभी आई थी 2021 की। सबसे पहली बात तो ये करते हैं कि ये जो रैंकिंग है स्टार्टअप रैंकिंग, ये जारी कौन करता है? तो ये जो जारी की गई है ये की गई है आपके वाणिज्य व उद्योग विभाग के जो मंत्री हैं पीयूष गोयल द्वारा, उनके द्वारा ये रैंकिंग जारी की गई। ये रैंकिंग तैयार कौन करता है? तो याद रखिएगा उद्योग व आंतरिक व्यापार संवर्धन जो है उसके द्वारा ये रिपोर्ट यानी ये जो रैंकिंग है ये तैयार की जाती है। सबसे पहले स्टार्टअप का उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य यह है कि स्टार्टअप परिवेश विकसित करने के लिए, मतलब जो उद्यमी हैं उनको बढ़ावा देने के लिए। अच्छा, क्वेश्चन क्या बनेंगे? वन लाइनर क्वेश्चन बनने के दो तरीके हैं। या तो आपको पूछेगा कि स्टार्टअप रैंकिंग 2021 के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा? तो याद रखिएगा गुजरात। लेकिन हमारे राजस्थान की बात करें तो राजस्थान इस बार रैंकिंग में खिसक गया है। पहले ये राजस्थान आया करता था लीडर्स में, कौन सी रैंकिंग में शामिल था ये? लीडर्स में। लेकिन अब खिसक कर कौन सी श्रेणी में आ गया है? एस्पायरिंग श्रेणी में, याद रखिएगा। मतलब स्टार्टअप की चार रैंकिंग होती है। पहले राजस्थान कौन सी श्रेणी में था? लीडर्स में, लेकिन इस बार खिसक कर किस में आ गया है? ये आ गया है आपके एस्पायरिंग श्रेणी के अंदर, याद रखिएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको पूछ ले कि स्टार्टअप रैंकिंग 2021 के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा? गुजरात। या फिर एक क्वेश्चन बन सकता है कि स्टार्टअप रैंकिंग 2021 के तहत राजस्थान खिसक कर कौन सी श्रेणी में है? तो याद रखिएगा एस्पायरिंग श्रेणी में। ठीक है, अगली बात करते हैं। अगली बात है आपके ये centre for monitoring Indian economy, मतलब देश में बेरोजगारी के मामले में क्या हालात हैं, ये जारी करने वाली एक संस्था है और ये एक निजी संस्था है, याद रखिएगा। Centre for monitoring Indian economy, इसके तहत क्या हुआ कि देश में जो बेरोजगारी दर है वो कितनी है, तो याद रखिए सात पॉइंट अस्सी प्रतिशत, जिसके अंदर शहरी बेरोजगारी दर कितनी है तो सात पॉइंट तीस प्रतिशत, जबकि ग्रामीण बेरोजगारी कितनी है तो आठ पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत। मतलब पहली बार ये देखने को मिल रहा है कि जो बेरोजगारी है वो ज़्यादा शहरों की बजाय ग्रामीण क्षेत्रों में मिली है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, याद रखिएगा कि centre for monitoring Indian economy के तहत देश की जो बेरोजगारी है उसमें सर्वाधिक कहां पर है, शहरी क्षेत्रों में या ग्रामीण क्षेत्रों में? तो याद रखिएगा देश में जो बेरोजगारी दर है वो कितनी है, सात पॉइंट अस्सी प्रतिशत, जिसमें से शहरी बेरोजगारी है सात पॉइंट तीस प्रतिशत और ग्रामीण बेरोजगारी कितनी दर्ज की गई इस बार, आठ पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत। आप पूछेंगे सर देश में बेरोजगारी दर सर्वाधिक किस राज्य में, तो याद रखिएगा हरियाणा। कभी हरियाणा टॉप पर रहता है और कभी हम रहते हैं, तो इस बार टॉप पर कौन है, हरियाणा। और हरियाणा में बेरोजगारी दर कितनी, चौंतीस पॉइंट ग्यारह, जबकि हमारा राजस्थान दूसरे स्थान पर है और कितनी बेरोजगारी, तो तीस पॉइंट बावन प्रतिशत, याद रखिएगा। क्लियर? यह है बेरोजगारी देश में, शहरी क्षेत्रों में ग्रामीण बेरोजगारी, सबसे ज्यादा बेरोजगारी कहां है और हमारा स्थान कहां पर है। क्लियर? अगला फैक्ट देखिए, अगला है आपके कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा आप सब जानते होंगे कि 1 जुलाई 2022 से किस पर प्रतिबंध लगाया है, तो याद रखिए सिंगल यूज प्लास्टिक। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया गया कब से, तो 1 जुलाई 2022 से। अच्छा, यदि कोई इस प्रकार प्लास्टिक यूज करते हुए पकड़ा गया तो उसे 5 साल की सजा वे 1 लाख रुपए तक का जुर्माना या फिर दोनों भुगत सकते हैं वो बंदा। 5 साल की सजा भी मिल जाएगी और 1 लाख का जुर्माना भी। अच्छा, आपको पूछा जाए कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया गया था कुल कितने प्रकार के प्रोडक्ट्स पर, तो याद रखिएगा 19 प्रकार के। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन कब, 1 जुलाई 2022 से। अच्छा, 5 साल की सजा और 1 लाख रुपए का जुर्माना या फिर दोनों। और कितने प्रकार के, तो टोटल 19 प्रकार के प्रोडक्ट्स पर क्या लगी है, बैन।
नेक्स्ट देखिए अगली बात, अगली बात है कि ये आपके अखबार में आया था, आपने पढ़ा होगा कि लुप्त गिद्ध जो सर्वाधिक किस जिले में है। मतलब रिपोर्ट आई है कि राजस्थान के अंदर जो गिद्ध प्रजाति है वो लुप्त होने की कंगार पर है। तो आपको पूछ सकता है कि लुप्त होते गिद्ध राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक थे, याद रखिएगा झालावाड़ में। अच्छा, एक और स्थान कि खंडेला में दुर्लभ खनिज यूरेनियम के भंडार मिले हैं। अखबार में भी बिल्कुल इसी प्रकार से है आपके कि खंडेला में दुर्लभ खनिज यूरेनियम के भंडार मिले। आपको पता होना चाहिए खंडेला कहां पर है, सीकर के अंदर। और यहां पर जो यूरेनियम के भंडार मिले हैं, कितना यूरेनियम निकाला जाएगा, तो याद रखिएगा लगभग 12 मिलियन टन। यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो पूछ लिया जाए कि खंडेला जो सीकर के अंदर है वर्तमान में कौन से खनिज के भंडार मिले, याद रखिएगा आपके यूरेनियम के भंडार। और खंडेला के अंदर भी कौन से गांव में, तो रोयल गांव में, याद रखिएगा। ठीक है, अगली बात देखिए, ये आपके एक नई बात आई है कि जयपुर में पहली बार रोबोट ट्रैफिक व्यवस्था होगी। मतलब अब ट्रैफिक पर दो पुलिस कर्मियों की जगह एक कौन रोबोट कार्य करेगा। और ये पहले कहां पर हो रखा है, तो याद रखिएगा इंदौर में। इंदौर पुलिस के सफल प्रयोग के बाद अब जयपुर में भी पहली बार रोबोट ट्रैफिक व्यवस्था होगी। और अखबार के अंदर तो यही दिया गया कि यदि समय से काम होता रहा तो अगस्त तक आप देखेंगे कि जयपुर के अंदर आपको क्या मिलेंगे ट्रैफिक के रूप में, रोबोट। ये थोड़ा सा ध्यान रखिए। अगली बात देखिए, एक पुस्तक बड़ी चर्चा में रही, कौन सी? The folk chances of Rajasthan. The folk chances of Rajasthan, इसके लेखक हैं आपके पन्नालाल मेघवाल। और ये किसे भेंट की गई, तो हमारे राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र को, याद रखिएगा। और आप देखते ही हैं कि करंट से संबंधित हर बार एक ना एक पुस्तक पूछी जाती है, तो याद रखिए the folk chances of Rajasthan के लेखक पन्नालाल और भेंट कलराज मिश्र, जो हमारे राजस्थान के क्या है, राज्यपाल। एक दूसरी बात ये भी देखिए कि ऐसी कौन सी महिला है जो दूसरी बार माउंट एवरेस्ट फतेह की, तो याद रखिएगा वो है आपके मेजर दीपिका राठौड़। और इनका संबंध किससे है, नागौर जिले से। इससे पहले भी मेजर दीपिका जो राठौड़ है 2012 के अंदर भी माउंट एवरेस्ट फतेह कर चुकी है, लेकिन इस बार और की, तो दो बार माउंट एवरेस्ट फतेह करने वाली राजस्थान की महिला कौन सी है, दीपिका राठौड़, जिसका संबंध किस जिले से है, नागौर से।
एक और देखिए, ये भी है कि हाल ही में किस कंपनी को मोस्ट मैन्युफैक्चरिंग और बेस्ट एम्प्लॉयर्स ब्रांड अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? तो याद रखिएगा हिंदुस्तान साल्ट लिमिटेड HSL, जिसका प्रमुख केंद्र हमारे राजस्थान के अंदर लगा था 1964 में। कहां पर? याद रखिएगा सांभर में नमक उत्पादित किया जाता है ना सांभर झील से। देश के कुल नमक उत्पादन का 8.7% किस झील से उत्पादित होता है? सांभर झील से। और यहां पर जो नमक उत्पादन की पद्धति है वो है आपके क्यार पद्धति। नेक्स्ट, अगली बात है आपके, एक तो ये देखिए चारकोल चित्रांकन का जो कला प्रदर्शनी है ये कहां पर की गई? तो याद रखिएगा पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र जो कहां पर है? उदयपुर के अंदर, यहां पर लगाई गई थी। और एक ये अभियान थोड़ा सा ध्यान रखिए, मुंह बंद रखो अभियान, जो कौन संचालित कर रहा है? तो एक बैंक के द्वारा। कौन सी बैंक है? HDFC bank द्वारा मुंह बंद रखो अभियान चलाया जा रहा है। कौन से जिले में? तो याद रखिएगा जोधपुर के अंदर। यह अभियान किससे संबंधित है? यह अभियान है साइबर धोखेबाजी से। आपको मैसेज या फिर फोन कॉल आते होंगे कि बधाई हो आपके लॉटरी खुली है और ये लॉटरी प्राप्त करने के लिए आपको ये जो दिए गए खाते नंबर हैं इसके अंदर लाख रुपए डालने पड़ेंगे, और जैसे ही आप लाख रुपए डालते हैं फिर वो सारी साइड वाइड बंद हो जाती है। मतलब इसको रोकने के लिए HDFC bank द्वारा जोधपुर जिले के अंदर कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? मुंह बंद रखो अभियान। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कौन सी बैंक द्वारा, कौन से जिले में और ये किससे संबंधित है मुंह बंद रखो अभियान? तो याद रखिएगा साइबर धोखेबाजी के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए और इस पर कार्रवाई करने के लिए। ठीक है, तो ये था आज का हमारा सेशन जिसके अंदर हमने 1 जुलाई से लेकर 10 जुलाई जुलाई तक जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बने उनको लेकर चर्चा की। फिर मिलेंगे अगले सेशन में और महत्वपूर्ण बिंदुओं के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।